नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक पाटीदार। आपको पता ही होगा कि मध्यप्रदेश पुलिस की जो एग्ज़ाम हुई थी 2016 के अंदर, उसमें एक ज़बरदस्त सवाल पूछा गया था और ये वही वाला है। जो पहली बार स्टूडेंट ने देखा होगा तो वो बड़े शौक हो गए होंगे कि यार ये क्या है, एक्चुअली समझ में ही नहीं आ रहा था उनके उस समय। अभी तो खैर समय हो गया है उसको, और आप में से भी शायद बहुत सारे लोगों ने इसको देखा नहीं होगा, पढ़ा नहीं होगा। तो ये बेहतरीन सवाल है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए वीडियो देखने से पहले, और अगर आपको नहीं आता है तो आप इसको सीखिए, ठीक है। चलिए <clears throat> देखो, एक बेहतरीन सवाल है और इस बार चांस है कि इस तरह के क्वेश्चंस वो रिपीट कर सकता है संख्या बदल के, ठीक है, या इस पैटर्न पे कोई और सवाल बना सकता है, तो आप इसको ढंग से समझिएगा। एक डाकिया को चार गली में डाक देना है, प्रत्येक गली में दस घर है। ध्यान से सुनना, वो चार गली में डाक बांटना चाहता है और हर गली के अंदर दस दस घर हैं। हर घर में डाक देने में एक मिनट लेता है, यानी कि एक घर पे डाक देने का एक मिनट लगता है, तो जितने घर होंगे उतने ही मिनट लगेंगे, सीधी बात। पांच मिनट प्रत्येक गली के प्रत्येक घर के बीच यात्रा करने में लगाता है, यानी कि एक घर से दूसरे घर जाने में वो हर घर पे पांच मिनट लेता है, ठीक है, एक घर से दूसरे घर जाने में पांच मिनट लगता है। वह तीस मिनट अगली गली में जाने में, यानी कि एक गली ये है, दो गली, तीन गली, चार गली, चार गली है, इसमें भी दस घर है, इसमें भी दस है, इसमें भी दस है, इसमें भी दस है, टोटल घर चालीस हो गए। और एक गली से दूसरी गली तक जाने में तीस मिनट लगते हैं और एक घर से दूसरे घर जाने में पांच मिनट लगते हैं। ये पैटर्न है इसका, समझ पा रहे हैं आप लोग? आगे बढ़ते हैं। अगर कोई डाकिया दोपहर दो बजे अपना काम शुरू करता है और ये मान ले कि वो भोजन के लिए ब्रेक नहीं लेता, यानी कि खाना नहीं खाता है दोपहर में, तो तीन बज के छप्पन मिनट पे वो कितनी गलियों में डाक वितरित कर देगा, ये सवाल है। यानी कि उसने काम दो बजे शुरू किया है और तीन छप्पन तक उसने कितने घरों में डाक बांट दिया, अगर ये ऊपर वाली पूरी प्रोसेस अगर वो फॉलो कर रहा है तो, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, अगर उसने दो बजे काम शुरू किया और तीन छप्पन तक वो डाक बांटता रहा, तो दो बजे से लगा के तीन छप्पन तक में होता है एक घंटा, दो से तीन यानी कि एक घंटा और छप्पन मिनट। एक घंटे में होते हैं साठ मिनट और छप्पन मिनट, यानी कि कहेंगे छह और पांच ग्यारह और ये छह, यानी कि एक सौ सोलह मिनट तक जो है वो उसने डाक बांटा है। समझ में आ गया आपके? अब ध्यान से समझना, अगर चार गली में बांट रहा है वो और हर गली में दस घर है, तो मैं दस घर बना देता हूं। तो मान लो ये पहला घर है, है ना, ये दूसरा घर है, इसी प्रकार ये मैंने दस घर बना दिए, ठीक है, ये दस घर बना दिए। अब ध्यान से समझना, <clears throat> प्रत्येक घर में डाक देने में एक मिनट लगा उसको, तो मान लीजिए दस घर थे, एक गली की बात कर रहा हूं, पहली गली में वो गया, दस घर थे, दसों में बांटने के लिए, तो पहली प्रत्येक घर में डाक देने में एक मिनट लगा। तो आप देखिए कि कितने घर हैं भाई, दस घर हैं, तो हर एक घर में लगता है एक मिनट, तो टोटल कितना मिनट लग गया? 10 मिनट। यानी कि हर एक घर में डाक देने में कितना मिनट लगा? 10 मिनट। अब एक बात समझना, एक घर से दूसरे घर जाने में 5 मिनट लगता है, है ना, प्रत्येक घर के बीच की यात्रा करने में। यानी कि यहां घर से इस घर में गया तो 5 मिनट लगे, यहां से यहां गया तो 5 मिनट लगे, यहां से यहां भी 5 मिनट लगे। ये सब का गैप का कितने का है? 5 5 का। तो मैं बना लेता हूं इसको, देखना एक घर से दूसरे घर जाने में 5 मिनट लग रहे हैं उसके, है ना। तो आप देखिए कि कितना टाइम लगा उसको एक घर से दूसरे घर जाने में। तो आप देखेंगे कि 5 मिनट यहाँ, 5 यहाँ, 2 बार, 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार, 7 बार, 8 बार और 9 बार। यानी कि टोटल घर तो एक्चुअली 10 है, लेकिन पहला घर जो प्रारंभिक है वहां पे वो व्यक्ति खड़ा है, तो दूसरे घर जाने में 5 मिनट ले रहा है। यानी कि एक घर से दूसरे घर जाने में, यानी कि जितने घर होते हैं ना हमेशा उससे एक कम आता है। क्यों? क्योंकि पहली बार वो दे चुका होता है डाक, और पहली बार से जब दूसरी बार जाएगा तो 5 मिनट कैलकुलेट होगा, क्योंकि कहीं और से जब पहले घर जाएगा तो वो 5 मिनट कैलकुलेट नहीं किया जाता है ना, वो डिस्टेंस है हमें पता नहीं है। तो पहले घर से दूसरे घर जाएगा तो ही 5 मिनट कैलकुलेट होगा। इस प्रकार टोटल घर है और गैप कितने का है उनके बीच में? 9 का। तो आप बताइए कि अगर 9 घर है, एक्चुअली वो है 10 घर, बटा है 10 जगह, लेकिन पहली बार बांटने के बाद वो दूसरी जगह, दूसरे घर के लिए ट्रेवल करेगा, तो 9 घर कैलकुलेट किए जाएंगे। एक्चुअली में 10 घर है वो, है ना, वो समझाने के लिए मैं 9 घर लिख रहा हूं। तो 9 घर, 9 गैप है, ये 9 गैप लिख लो। एक काम करो कि 10 घरों के बीच में 9 गैप है और हर एक बार उसको हर एक गैप ट्रेवल करने में 5 मिनट लगते हैं। तो आप बताइए कि एक घर से दूसरे घर जाने में टोटल मिनट कितने लगे? 9 पंजे 45 मिनट लगे। समझ पा रहे हैं आप लोग? ठीक है, अब ध्यान से सुनना, यानी कि 10 मिनट डाक हाथ में देने में और 5 मिनट हर एक घर से दूसरे घर शिफ्ट करने में जाने में, तो आप बताइए 55 मिनट हमारे बर्बाद हो चुके हैं अभी तक, है ना, 55 मिनट हो चुके हैं। अब ध्यान से सुनना, अब वो जैसे ही उसने 10 घरों में बांटा वो अगली गली में जाएगा और वह 30 मिनट अगली गली जाने में लेता है। तो मान लीजिए 30 मिनट और उसको लग गए, ये कब लगे? अगली गली जाने में। अगली गली जाने में कितने लगे उसके? 30 मिनट लग गए। तो आप बताइए समय कितना बर्बाद हो गया अब हमारे पास? 85 मिनट हमने बर्बाद कर दिए हैं 10 घर में बांटने में। समझ पा रहे हैं आप? अभी 10 ही घर में बटी है ना, और 85 मिनट हो गए। तो आपके पास टोटल टाइम कितना था? 116 मिनट। इसमें से आपने 85 मिनट तक डाक बांट दिए, वो भी 10 घर में। तो 6 माइनस 5 यानी कि 1 और 11 माइनस 8 यानी कि 3, यानी कि 31 मिनट आपके पास और शेष है। तो आप इन 31 मिनट में और कितने घर में डाक बांट पाएंगे? अब ध्यान से सुनना, <coughs> आप समझना कि अगर मान लो 5 घर है, एक सपोज करते हैं 5 घर है, तो 1 2 3 4 5, ये 5 घर मान लेता हूं मैं। एक घर से दूसरे घर जाने में 5 मिनट लगते हैं, यहां से यहां जाने में भी 5 मिनट, यहां से यहां जाने में भी 5 मिनट और यहां से यहां जाने में भी 5 मिनट। तो आप देखिए कि जितने घर थे हमेशा टाइम उससे एक कम बार लगता है, यानी कि 5 घर थे तो गैप 4 ही आती है। ये अभी ऊपर भी समझा दिया मैंने कि 10 घर थे तो गैप 9 बार आई, इसी प्रकार 5 घर है तो गैप 4 बार आएगी। तो आप बताइए कि अगर 4 गैप आया, 4 का गैप आया और हर एक गैप को ट्रेवल करने में 5 मिनट लगे होंगे उसको, तो आप बताइए कि पांच चौके बीस मिनट लगे होंगे, और हर एक घर में पत्र भी तो हाथ में दिया होगा, और पत्र हाथ में देने का भी तो एक मिनट लगता है। तो अगर पांच घर है, ध्यान से सुनना, घर पांच ही है हो ना, यहाँ गैप नहीं देखा जाएगा जब पत्र देंगे तो, तो पांच घर है और हर एक जगह एक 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 मिनट लग रहा है, तो आप देखिए ये कितना हो गया पांच मिनट, यानी कि बीस और पांच पच्चीस मिनट ही हुआ, हमें तो इकतीस चाहिए, तो इसका मतलब घर ज्यादा होंगे पांच से भी, तो एक घर और बढ़ा लीजिए आप, मान लीजिए छठा घर और होगा, तो आप मान लीजिए कि यहां भी जाने में पांच मिनट, तो आप देखिए अब घर छह है तो गैप कितने का आया, पांच का गैप आया, और हर एक जगह देने में कितना टाइम लग रहा है उसको वो डाक पांच मिनट, या सॉरी हर एक गैप ट्रेवल करने में पांच मिनट लगता है। तो आप ये देखिए कि पांच गैप है और हर बार पांच मिनट लगता है, यानी कि पच्चीस मिनट उस गैप को ट्रेवल करने में, यानी कि एक घर से दूसरे घर जाने में छह घर हैं तो एक घर से दूसरे घर जाने में टोटल पच्चीस मिनट लगे, और हर एक व्यक्ति को हाथ में देने का एक एक मिनट लगता है, तो छह घर है और हर एक व्यक्ति को दिया तो एक मिनट लगा, यानी कि छह मिनट यहाँ पे हो गए। तो आप देखिए पच्चीस और छह इकतीस मिनट हो गए। तो हमने क्या सीखा कि टोटल कितने घरों में पत्र वितरित किया, तो शुरुआत में यहाँ से यहाँ तक मैं दस घर में पत्र, पत्र वितरित किया था, और आखिरी में यहाँ पर ये देखिए छह घर यहाँ पे, तो ये छह घर यहाँ पे वितरित करने में लगा, यानी कि जो हमारे सवाल का आंसर आएगा वो सोलह घर आएगा। तो ये इसका एक बेस्ट सोल्यूशन है, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर बी को हम टिक करेंगे।